हरे कृष्ण दर्शकों, मैं आचार्य पूजा आपका Vedic Astro Kendra में स्वागत करती हूँ। दर्शकों, दैनिक राशि फलादेश में हम आपको बारह राशि के बारे में बताएंगे कि आज का दिन आपका कैसे जाने वाला है। तो सबसे पहले पंचांग की हम बात कर लेते हैं। तो दर्शकों, आज है 11 January 2023, दिन है बुधवार, तिथि है चतुर्थी जो कि दो बजकर इकतीस मिनट तक है, उसके बाद पंचमी तिथि लग जाएगी। इसके अलावा जो नक्षत्र रहेगा वो है पूर्वा फाल्गुनी। तो इसी आधार पर हम समझते हैं कि विभिन्न ग्रह गोचर की स्थिति के अनुसार आज आपका दिन कैसे रहने वाला है। तो दर्शकों, हम सबसे पहले शुरुआत करेंगे हमारी पहली राशि मेष राशि से। तो मेष राशि की बात करें तो आज आप कुछ क्रिएटिव करना चाहेंगे, कुछ अपना स्किल डेवलपमेंट की तरफ सोचेंगे कि अपने अपने जो रिज्यूमे है, अपने जो अपने कार्य क्षेत्र में से कुछ नया स्किल ऐड करें जिसकी वजह से आपको लाभ हो और आप उसमें सफल भी होंगे। इसके अलावा कुछ पेंडिंग काम आपको कार्य क्षेत्र में देखने को मिल सकते हैं जिसकी वजह से आपके बॉस आज से थोड़ा निराश हो सकते हैं या नाराज़ हो सकते हैं, लेकिन वर्कलोड काफ़ी रहेगा। उसके बावजूद भी आपके मन में जो है सकारात्मक बनी रहेगी, थोड़ी थकावट तो ज़रूर होगी। व्यवसाय में लाभ की स्थिति बनी हुई है, कुछ नई प्लानिंग भी कर सकते हैं। इसके अलावा जीवन साथी के साथ सहयोग देखने को मिलेगा, एक दूसरे के साथ संबंध जो है पहले से थोड़े बेहतर होंगे। परिवार में सुख शांति का माहौल रहेगा। अगर आपके भाग्य सपोर्ट की बात करें तो ये लगभग 80% बना हुआ है और भाग्य अंक 8 है। हमारी दूसरी राशि वृषभ राशि की बात कर लेते हैं तो आज मन पसंद रहेगा। आज आपके परिवार में काफ़ी अच्छी सुख शांति देखने को मिलेगा। कुछ नया कुछ सोचेंगे, यानी अपने जो घर की सजावट के बारे में भी सोच सकते हैं, कुछ नया फर्नीचर भी आज आप खरीद सकते हैं। माता के लिए आपका जो सपोर्ट है, आपका प्यार है, वो आज उमड़ कर आएगा, या आपका जो प्यार है माता के प्रति काफ़ी उमड़ कर आएगा। इसके अलावा परिवार के साथ जो थोड़े बहुत मतभेद है उसमें भी काफ़ी कमी देखने को मिलेगी। लेकिन आज आपकी तनाव की स्थिति इसलिए बनी रहेगी, कुछ फ्रस्ट्रेशन आपके दिमाग में बनी हुई है, कुछ काम ऐसे आप बार बार कर रहे हैं जिसकी वजह से आपको परेशानी हो रही है। दर्शकों, अगर आपके भाग्य सपोर्ट की बात करें तो 75% है और भाग्य अंक 2। तो हमारी तीसरी राशि मिथुन राशि की अगर बात करें तो आज आप छोटी मोटी यात्रा पर आसपास जा सकते हैं जिससे आपका मन काफ़ी प्रसन्न रहेगा, लेकिन उसमें अच्छा खासा आपका खर्चा भी होगा, लेकिन आपको फिर भी बहुत खुशी प्राप्त होगी। इसके अलावा माता की सेहत में काफ़ी अच्छा सुधार आपको देखने को मिलेगा। कुछ कान से संबंधित दिक्कत आपको हो सकती है। जीवन साथी का सहयोग आपका बना हुआ है और लाभ आपके व्यवसाय में भी बना हुआ है। आपके फाइनेंशियल यानी वित्तीय क्षेत्र की बात करें तो आज लाभ की स्थिति भी बनी हुई है। तो कुल मिला के देंगे आज आपका दिन सामान्य से काफ़ी बेहतर रहने वाला है, लेकिन थोड़े स्वास्थ्य संबंधी समस्याओं के कारण आज आप हॉस्पिटल के चक्कर काट सकते हैं। अगर भाग्य सपोर्ट की बात करें तो 65 से 70% है और भाग्य अंक 12। मैं चौथी राशि कर्क राशि की बात कर लेते हैं तो आज आपकी वाणी पे मधुरता बनी रहेगी, कंट्रोल भी रहेगा और इसकी वजह से परिवार में आपका जो मान सम्मान काफ़ी बढ़ेगा। आज आपका परिवार आपकी सुनेगा और जिसकी वजह से आज आपका मन प्रसन्न रहने वाला है। इसके अलावा आपको कुछ गले से संबंधित समस्या हो सकती है, इसका आप विशेष ध्यान रखिए।
इसके अलावा अगर आपकी जीवन साथी की बात करें तो थोड़ा आपको जो है तनाव आपकी स्थिति बनी हुई है, लेकिन आज आपका जो मन है काफ़ी प्रसन्न है, काफ़ी सकारात्मक है, तो आज आप उस पर अपना विशेष प्रभाव भी डालेंगे। कार्यक्षेत्र की बात करें तो आज आपका पराक्रम देखने लायक होगा, लेकिन आपके अधिकारी आपसे कुछ ज़्यादा ही अपेक्षा कर रहे हैं, जिसकी वजह से थोड़ी फ्रस्ट्रेशन या आपको तनाव देखने को मिल सकता है, लेकिन आप अपना काम जो है समय पे कर पाएंगे। तो यानी आज अपनी उम्मीदों के अनुसार आप अपना जो काम है कार्यक्षेत्र में कर पाएंगे, उनको अंजाम देंगे। इसके अलावा विद्यार्थियों की बात करें तो काफ़ी अच्छी उत्साह उनको देखने को मिल रहा है, कुछ अच्छी सफलता उनको देखने को मिलेगी। संतान पक्ष से आज आपको कुछ सुखद समाचार भी मिल सकता है। अगर आपके भाग्य सपोर्ट की बात करें तो अठहत्तर प्रतिशत है, अठहत्तर से अस्सी प्रतिशत है और भाग्य अंक की बात करें तो बारह। हमारी पांचवी राशि सिंह राशि की अगर बात करें तो आज आप जो कुछ क्रिएटिव करना चाहेंगे, लेकिन आज आपके पास बिल्कुल भी समय नहीं मिलेगा, कुछ ज़्यादा ही व्यस्त रहने वाले हैं। इसके अलावा कुछ पेंडिंग काम पहले से हैं जो आज आप उसको ख़त्म करेंगे। कार्यक्षेत्र की अगर बात करें तो आपका जो उत्साह काफ़ी देखने वाला होगा, लेकिन सहयोगी से कुछ आप मनमुटाव हो सकता है, उसका भी आपको ध्यान रखना होगा। आप विशेष के जो है ऑफिस पॉलिटिक्स में ना पड़ें, विशेष के गॉसिप में ना पड़ें तो ज़्यादा अच्छा होगा। आप अपने काम से काम रखेंगे तो आज अपना काम समय पर भी कर पाएंगे। इसके अलावा आप व्यर्थ की जो समस्याओं से भी बच पाएंगे। इसके अलावा छोटी मोटी यात्रा की आप प्लानिंग करेंगे, लेकिन वो सक्सेसफुल नहीं हो पाएगी, वो आगे के लिए टल जाएगी। अगर आपके भाग्य सपोर्ट की बात करें तो पैंसठ प्रतिशत है और भाग्य अंक पाँच। को हमारी छठी राशि कन्या राशि के बारे में जान लेते हैं। तो आज आपके परिवार के साथ आपकी जो बिल्कुल भी बनने वाली नहीं है। इसके अलावा माता की सेहत के संबंध में कुछ हॉस्पिटल के चक्कर आप काट सकते हैं। कुछ विदेश यात्रा की प्लानिंग आप अपने इमेजिनेशन में करेंगे, लेकिन उसको सार्थक रूप देने के लिए आप थोड़ा आलस्य भी कर सकते हैं। कार्यक्षेत्र का माहौल काफ़ी बढ़िया रहने वाले है। अधिकारी से आपको आज अच्छा खासा सपोर्ट देखने को मिलेगा। सरकारी क्षेत्र में अगर कुछ काम पेंडिंग है तो वो भी आज पूरे होंगे। इसके अलावा उनसे सहयोग भी आपको मिलेगा। कुछ अप्रत्याशित लाभ भी आपको देखने को मिल सकता है। इसके अलावा जीवन साथी से सहयोग बराबर बना हुआ है और उनके आपके बीच में जो मधुर जो रिश्ता है वो भी बना हुआ है। कुछ नए प्रपोजल यानी कुछ नए आपके पास जो सिंगल है उनके लिए नए प्रपोजल रिलेशनशिप के आ सकते हैं, लेकिन आप जो है उस पर गंभीरता से विचार करेंगे, अपनी मैच्योरिटी दिखाएंगे। अगर आपकी भाग्य सपोर्ट की बात करें तो ये 80 प्रतिशत है और भाग्य अंक तीन। सातवीं राशि तुला राशि की बात करें तो आज आपके बड़े भाई बहन आपकी माँ की भूमिका निभाएंगे, यानी काफ़ी स्नेह और प्रेम उनसे देखने को मिलेगा। कुछ ऐसी आर्थिक मदद भी आपको मिल सकती है जो आप उनसे अपेक्षा कर रहे हैं। इसके अलावा उनका कुछ अच्छा मार्गदर्शन भी आपको मिलेगा। घर परिवार का माहौल काफ़ी अच्छा रहने वाला है। कुछ ऐसे बड़े बुजुर्ग आपको कुछ ऐसे ही सहयोग करने वाले, कुछ ऐसे व्यवसाय के लिए जो आप उनसे अपेक्षा कर रहे थे तो आज आपके पक्ष में वो निर्णय लेंगे। इसके अलावा कुछ कोर्ट कचहरी के केस आपको परेशान कर सकते हैं। इसके अलावा स्वास्थ्य संबंधी समस्याएं में पेट से संबंधित या लीवर से संबंधित कुछ दिक्कत आपको मिल सकती है, तो अपने पाचन का अच्छे से ध्यान रखें, अपने खान पान का भी विशेष ध्यान रखें। इसके अलावा लाभ की स्थिति काफ़ी अच्छी बनी हुई है। कुछ ऐसे काम आपने जो कर रखे हैं उसके जो आप लाभ अपेक्षा कर रहे हैं तो आज आपका दिन लाभ से भरा हुआ है। व्यवसाय में भी कुछ अच्छा देखने को मिलेगा, कुछ नए कॉन्टैक्ट्स आपको मिलेंगे, साथ ही कुछ पुराने कॉन्टैक्ट्स आपके संपर्क में आएंगे। भाग्य सपोर्ट की बात करें तो पचासी से नब्बे प्रतिशत है और भाग्य अंक दस। हमारी आठवीं राशि वृश्चिक राशि की बात करें तो कुछ अकेले रहने का मन करेगा आपका, लेकिन फिर भी आप चाहेंगे कि आज आपके आसपास के लोग आपकी बात को सुनें। इसके अलावा कुछ विदेश से संबंधित यात्रा जो आपकी प्लानिंग कर रहे हैं उसमें काफ़ी खलल पड़ रहा है, कुछ उसमें अवरोध या रुकावट आपको देखने को मिल सकता है, लेकिन इसके लिए आपको काफ़ी इंतज़ार करना पड़ सकता है। कार्य क्षेत्र में आप अच्छा खासा प्रदर्शन करेंगे, साथ में बैलेंस भी बना के रखेंगे पर्सनल लाइफ और कार्य क्षेत्र में। इसके अलावा आपके जो जीवन साथी है उनका आपके प्रति जो है स्वभाव पहले से काफ़ी ढीला रहेगा, यानी सकारात्मक रहेगा, जो आपको सुख और शांति देगा। विद्यार्थियों का दिन काफ़ी अच्छा रहने वाला है, काफ़ी अच्छा सफलता उनको आज मिलेगी। अगर आपके भाग्य सपोर्ट की बात करें तो पचहत्तर प्रतिशत है और भाग्य अंक बारह। हमारी नौवीं राशि धनु राशि की बात कर लेते हैं। कुछ अहम की वजह से आप अपने कार्यक्षेत्र का जो भी निर्णय लेने वाले हैं उसमें थोड़ी असफलता या कुछ तनाव आपको देखने को मिल सकता है, खासकर आपके बॉस के साथ या आपके अधिकारी के साथ। तो इसको आपको सोच समझ के निर्णय लेना होगा। साथ ही अपनी वाणी पर मधुरता भी बनाई रखनी होगी। कुछ ऐसे निर्णय आपको लेने पड़ सकते हैं जिसमें आपका कैलकुलेटिव माइंड देखा जाएगा। इसके अलावा कुछ दूरगामी जो इन्वेस्टमेंट की आप सोच रहे हैं अपने व्यवसाय के लिए, उसकी भी आज आप इम्प्लीमेंट या उसको आप लागू कर सकते हैं या करना चाहेंगे। इसके अलावा आप जो विद्यार्थी हैं उनके लिए दिन काफ़ी अच्छा रहेगा। कार्य क्षेत्र में जैसे हमने बताया कि कुछ निर्णय लेने में आप सावधानी बरतें, लेकिन साथ में आपका टारगेट भी आज पूरा होगा। कुछ नए नौकरी के ऑफर भी आपको मिल सकते हैं। तो अगर भाग्य सपोर्ट की बात करें तो पैंसठ से अड़सठ प्रतिशत है और भाग्य अंक पंद्रह। दर्शकों, हमारी दसवीं राशि मकर राशि की बात कर लेते हैं। कुछ मन उचाट रहेगा, कुछ मन कहीं लगेगा नहीं। साथ ही आप जिससे अपेक्षा कर रहे हैं वो आपकी अपेक्षा पूरी नहीं हो पा रही, जो आपकी चिंता का कारण बन सकती है। कार्य क्षेत्र में इसी वजह से नीरसता आपको दिखाई देगी। कुछ काम ऐसे आपको करने पड़ सकते हैं जिसमें आपको आलस आएगा या मन नहीं लगेगा, ये आपके लेवल का काम हो नहीं होगा, जिसकी वजह से आज आप अपनी नौकरी में फ्रस्ट्रेटेड होना चा होने देख सकते हैं। इसके अलावा आपके बड़े भाई बहन से थोड़ा तनाव की स्थिति बनी हुई है। कुछ आपके भी तरफ से उनको कुछ ऐसी निराशा देखने को मिल सकती है जिसकी अपेक्षा उन्होंने आपसे नहीं की थी। तो कुल मिला के कहें तो आज आप आपको अपनी वाणी पे कंट्रोल करके चलना होगा। कुछ धार्मिक यात्रा के भी संकेत मिल रहे हैं, अपने परिवार के साथ किसी आसपास की धार्मिक यात्रा पर भी जा सकते हैं।
कार्य क्षेत्र में आपका जो वर्कलोड है काफ़ी बढ़िया रहने, काफ़ी बड़ा रहने वाला है। इसके अलावा व्यवसाय के लिए आपकी जो भी अपेक्षा आज वो पूरी होने वाली है। माता की सेहत में काफ़ी अच्छा सुधार देखने को पाएंगे या माता का आशीर्वाद आज आपको मिलेगा। भाग्य सपोर्ट की बात करें तो 55 से 60% है और भाग्य अंक 7। हमारी 11वीं राशि कुंभ राशि की बात कर ले तो आज आपके पराक्रम में कुछ अत्यधिक वृद्धि देखने को मिलेगी। कुछ बड़े बड़े प्रोजेक्ट आप हाथ में लेंगे, कुछ जटिल या कॉम्प्लेक्स प्रोजेक्ट हाथ में लेंगे और उसमें करने में पूरी कॉन्फिडेंस आज आपका देखने लायक होगा। इसके अलावा आपके जो व्यवसाय की बात करें तो कुछ नया आप क्रिएटिव सोच करने का सोचेंगे, उसमें आपका अच्छा खासा खर्चा भी हो सकता है, यानी कुछ इंटीरियर प्लान भी कर सकते हैं अपने व्यवसाय केंद्र में या जहाँ पे भी आपका बिजनेस सेंटर है। इसके अलावा आप अपनी जीवन साथी के साथ कुछ आसपास की यात्रा की भी प्लानिंग कर सकते हैं, उनके लिए कुछ विशेष तोहफा आप खरीदना चाहेंगे। आपके घर परिवार का माहौल काफ़ी सुखद और शांतिपूर्वक रहने वाला है और विद्यार्थियों के दिन काफ़ी अच्छा रहेगा, यानी स्टूडेंट आज अच्छा अचीव करेंगे। अगर आपके भाग्य सपोर्ट की बात करें तो 82% है और भाग्य अंक 2। हमारी आखिरी राशि मीन राशि की बात कर लेते हैं। आज आपका दिन जो है धार्मिकता से परिपूर्ण रहेगा, यानी आज आप धार्मिक की मानसिक स्थिति में रहेंगे, कुछ अच्छे भजन सुनना पसंद करेंगे। इसके अलावा कुछ सत्संग सुनना पसंद करेंगे या किसी मंदिर में जाना आपको अच्छा लगेगा, कुछ आपको सकारात्मक ऊर्जा मिलेगी या पॉजिटिव एनर्जी के लिए आप जाना चाहेंगे। कार्य क्षेत्र में भी आपका जो परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छा रहेगा, यानी दिन आपका काफ़ी अच्छा गुजरने वाला है। इसके अलावा आपका जो अपेक्षित लाभ है उसमें आपको थोड़ा संघर्ष या इंतज़ार करने को मिल सकता है, या कुछ आपको ऐसे जो कार्य है जो आपने नहीं किया उसके लिए आपको काफ़ी चक्कर काटने पड़ सकते हैं, लेकिन आपका लाभ जो है वो बना हुआ है। जीवन साथी से अच्छा खासा सपोर्ट या सहयोग आपको देखने को मिलेगा। तो भाग्य सपोर्ट की बात करें तो काफ़ी अच्छा बना हुआ है, 82 से 85% और भाग्य अंक 22। दर्शकों, ज्योतिष ज्ञान श्रृंखला में हम आपसे कुछ प्रश्न पूछते हैं और उम्मीद करते हैं कि आप इसका उत्तर ज़रूर देंगे। दर्शकों, क्या आप जानते हैं कि गज केसरी योग बृहस्पति किस ग्रह के साथ या किस युति के साथ मिलकर बनाते हैं? दर्शकों, आपके जो भी सुझाव, प्रश्न या सजेशन है आप हमारे कमेंट बॉक्स में ज़रूर डालें और हाँ, हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। हरे कृष्णा।